स्वागत है आपका हमारे चैनल technical Dilshad में और आज इस video में आपको bataunga airtel का सिम chalu rakhne ke liye aapko apne Airtel Sim में कितने रुपए का recharge करना है। ये जानकारी हम फ़ोन पे ऐप के द्वारा लेने वाले हैं। तो हम यहाँ पर फ़ोन पे ऐप को ओपन कर लेते हैं और फ़ोन पे ऐप ओपन होने के बाद हमारे मोबाइल में कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ चुका है। हम यहाँ पर अब मोबाइल recharge पर टच करते हैं और यहाँ पर अब हम अपना एक एयरटेल नंबर सेलेक्ट कर लेते हैं, क्योंकि हमें एयरटेल के नंबर पर पता करना है एयरटेल का नंबर chalu rakhne ke liye हमें कौन सा recharge करना है। यहाँ पर हमारा एक नंबर पहले से ही सिलेक्ट है, हम यहाँ पर एक बार टच करते हैं तो यहाँ पर अब आपको ऑपरेटर सेलेक्ट करना है। मैं यहाँ पर एयरटेल प्रीपेड सेलेक्ट कर देता हूँ। अब यहाँ पर आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना है। मैं यहाँ पर उत्तर प्रदेश ईस्ट सेलेक्ट कर दिया है। अब यहाँ पर हमारे जो एयरटेल के प्लान हैं वो सभी प्लान आ चुके हैं। आप यहाँ पर जो नए प्लान है वो देख सकते हैं, लेकिन पहले आपको अपना Airtel Sim chalu rakhne ke liye 99 रुपीज़ का recharge करना होता था। अब हम अगर यहाँ पर सर्च पर क्लिक करते हैं और यहाँ पर निन्यानवे रुपये लिखते हैं और यहाँ पर सर्च करते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब यहाँ पर ये जो निन्यानवे रुपये वाला प्लान है जिसमें आपको अनलिमिटेड कॉलिंग मिलती थी, अब वो recharge काम नहीं करता है, ये यहाँ पर बंद हो चुका है। अब यहाँ पर इसकी जगह दूसरा प्लान आ चुका है जो कम से कम एक सौ पचपन रुपये का है और हम यहाँ पर अब एक सौ पचपन रुपये सर्च करने के बाद देख लेते हैं हमें एक सौ पचपन रुपये वाले प्लान में क्या मिलता है। हम यहाँ पर अब सर्च करते हैं तो यहाँ पर अब आप देख सकते हैं यहाँ पर एक सौ पचपन रुपये में हमें वन जी बी डाटा मिलता है और 24 दिन के लिए validity मिलती है और अनलिमिटेड कॉल मिलती है, एस डी और रोमिंग हमें यहाँ पर अनलिमिटेड कॉल मिल जाती है, वन जी बी हमें यहाँ पर डाटा मिल जाता है, तीन सौ एस एम एस मिल जाते हैं और यहाँ पर जो एयरटेल का हेलो ट्यून है वो भी हमें यहाँ पर फ्री मिल जाता है और एयरटेल का विंक म्यूजिक भी इसके साथ हमें यहाँ पर फ्री मिल जाता है। तो अब 2023 में हमारे जो एयरटेल के प्लान है वो चेंज हो चुके हैं। पहले हम नाइन्टी नाइन रुपीज़ में 24 दिन के लिए अनलिमिटेड कॉलिंग कर पाते थे, लेकिन अब हमें अपना एयरटेल का सिम chalu rakhne ke liye 24 दिन में एक सौ पचपन रुपये देने होंगे, तभी हमारा एयरटेल का सिम चालू रह पाएगा। उम्मीद है आपको हमारा यह video पसंद आया होगा, इसलिए video को लाइक जरूर कीजिएगा। मैं मिलता हूं आपसे अगली इसी तरह की इंटरेस्टिंग video में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा और हमारी यह video देखने के लिए आपका तहे दिल से शुक्रिया।